Welcome student, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज क्लास 10 के रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानकारी रखेंगे। यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो आज रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न में सबसे पहला जो प्रश्न जानेंगे कि डिटर्जेंट का उपयोग को उदाहरण द्वारा लिखिए। तो डिटर्जेंट जो पाउडर होते हैं इसका उपयोग कहाँ करते हैं, उदाहरण द्वारा बताना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा कि अपमार्जक को, याद रखिए अपमार्जक कहिए या डिटर्जेंट कहिए, अपमार्जक को ही डिटर्जेंट पाउडर कहते हैं। तो अपमार्जकों का प्रयोग कठोर जल के साथ किया जाता है। जो अपमार्जक जो होते हैं आपका डिटर्जेंट जो पाउडर होते हैं इसका प्रयोग किस जल से करते हैं, तो कठोर जल के साथ किया जाता है, क्योंकि यह एल्काइन आपका क्योंकि यह एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट से निर्मित होता है। यह किससे निर्मित होता है, तो एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट से निर्मित होता है। दूसरा इसका हो जाएगा कि अपमार्जकों का उपयोग घरों में बर्तनों एवं कपड़ों के सफाई के लिए किया जाता है। अप अपमार्जक का मतलब डिटर्जेंट पाउडर, और डिटर्जेंट पाउडर का जो प्रयोग होता है घरों में बर्तनों एवं कपड़ों की सफाई के लिए किया जाता है। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे, सजाती श्रेणी क्या है। सजाती श्रेणी क्या है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, इसलिए सजाती श्रेणी को आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिए। तो अब यह सजाती श्रेणी क्या लिखेंगे, इसका उत्तर होगा कि कार्बनिक यौगिकी की ऐसे श्रेणी, कार्बनिक यौगिकों की ऐसे श्रेणी जिसमें दो निकटवर्ती सदस्यों के अणुसूत्रों में सी एच टू का अंतर होता है। कितने का अंतर होता है, सी एच टू का अंतर होता है, उसे सजाती श्रेणी कहते हैं। यह प्रश्न जो है हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए इसे अच्छे से आप तैयार कर लीजिए। कार्बनिक यौगिकों के ऐसे श्रेणी जिसमें दो निकटवर्ती सदस्यों के अणुसूत्रों में सी एच टू का अंतर होता है उसे सजाती श्रेणी कहते हैं। जैसे सी एच फोर तथा सी टू या सिक्स में अंतर कितने का है, तो सी एच टू का है। या दो कार्बन में से एक कार्बन घटा देंगे तो एक कार्बन हो जाएगा, और हाइड्रोजन चार में से आप छः में से चार घटा देंगे तो आपका दो। तो इसका मतलब इसमें सी एच टू का अंतर हुआ है, इसलिए इसे कौन श्रेणी कहेंगे, सजाती श्रेणी कहते हैं। अब अगला प्रश्न जानेंगे, हाइड्रोजनीकरण क्या है, इसके औद्योगिक उपयोग क्या है। तो हाइड्रोजनीकरण क्या है, मोस्ट आईएमपी प्रश्न भी है, तो बहुत आसान उत्तर है इसका है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। क्या कहेंगे, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन निकिल उत्प्रेरक के उपस्थित में हाइड्रोजन से क्रिया करके संतृप्त हाइड्रोकार्बन में परिवर्तित हो जाते हैं, इस प्रकार की क्रिया को हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। जो आपका यहाँ पे अगर देखेंगे C H two double bond C H two, यह कौन सा है? तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। जब हाइड्रोजन के साथ और निकिल के उपस्थित में जब गर्म करते हैं तो वह संतृप्त हाइड्रोकार्बन, यह संतृप्त हाइड्रोकार्बन में आते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं। इस प्रकार की क्रिया को हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। अब इसका औद्योगिक उपयोग क्या है? तो इसका औद्योगिक उपयोग होगा कि लिखेंगे हाइड्रोजनीकरण औद्योगिक का उपयोग होगा। हाइड्रोजनीकरण द्वारा वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनता है। हाइड्रोजनीकरण का उपयोग क्या करेंगे? वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनता है। तो समझ में आ गया होगा। अब अगला प्रश्न जानेंगे। अगला प्रश्न जो है, उदाहरण देते हुए खनिज तथा अयस्क को स्पष्ट कीजिए। यह क्वेश्चन जो हमेशा पेपर में पूछा जाता है कि खनिज और अयस्क में आपका क्या अंतर है, खनिज किसे कहते हैं, अयस्क किसे कहते हैं, ऐसे प्रश्न को आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। खनिज किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर होगा कि प्रकृति में यौगिक जिस रूप में पाए जाते हैं उसे खनिज कहते हैं। बहुत आसान उत्तर है, प्रकृति में यौगिक जिस रूप में पाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं, खनिज कहते हैं। जैसे कॉपर पायराइट, कॉपर पायराइट के सूत्र क्या होता है, तो C U F I S two होता है। और लोहा हेमेटाइट का सूत्र होता है F I two O three होता है। तो समझ में आ गया होगा खनिज किसे कहते हैं, प्राकृत में यौगिक जिस रूप में पाए जाते हैं उसे खनिज कहते हैं। और अयस्क क्या है, वह खनिज जिसमें से किसी धातु को सरलतापूर्वक कम खर्च में अलग कर लिया जाता है उसे अयस्क कहते हैं। क्या कहेंगे, वह खनिज जिसमें से किसी धातु को सरलतापूर्वक कम खर्च में अलग कर लिया जाता है उसे अयस्क कहते हैं। जैसे कॉपर को पायराइट से, एल्युमिनियम को बॉक्साइट से, क्या होता है, कॉपर को पायराइट से, एल्युमिनियम को बॉक्साइट से। अब अगला प्रश्न जानेंगे। Plaster of Paris, plaster of Paris बनाने की एक विधि लिखिए तथा इसके जल के साथ रासायनिक अभिक्रिया लिखिए। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है, इसकी विधि बताना और उसके जल के साथ रासायनिक अभिक्रिया भी लिखना है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले जिप्सम को 120 से 130 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। तो पेरिस बनाने के लिए आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए क्या करेंगे, जिप्सम को, ये जिप्सम सी ए जो आपका सी ए एस ओ फोर आपका टू एच टू ओ जो सूत्र होता है यह जिप्सम का होता है। जिप्सम को 120 से 130 डिग्री सेल्सियस पर जब गर्म करते हैं तो प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है और उसके साथ जल बनता है। तो समझ में आ गया होगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, जिप्सम को 120 से 130 डिग्री सेल्सियस पर जब गर्म करते हैं तो प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। अब उसको जल के साथ जब क्रिया करेंगे तो क्या बनेगा, तब इसका उल्टा लिखना है।
यह जल के साथ अभिक्रिया करके जिप्सम बनाता है। क्या बनाता है? जिप्सम बनाता है। यह सूत्र जो है C S O four into two H two O आपका प्लस थ्री एच टू ओ जो है आयरो गर्म करेंगे तो यह जो बनेगा आपका जिप्सम बनता है। तो समझ में आ गया होगा कि जल के साथ जब प्लास्टर ऑफ पेरिस जल के साथ जब क्रिया करता है तो क्या बनता है? तो जिप्सम बनता है। अब अगला जो क्वेश्चन है आपका, पीएच मूल्य क्या है? दैनिक जीवन में पीएच का महत्व बताइए। तो सबसे पहले आपको पीएच मूल्य क्या है इसके बारे में जानेंगे। बहुत आसान उत्तर है, बस थोड़ा सा ध्यान देंगे, इसी में इसका उत्तर छिपा हुआ है। किसी विलयन का पीएच मूल्य मूल्य पीएच मूल्य विलयन में उपस्थित, कहेंगे किसी विलयन का जो पीएच मूल्य होता है विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन सांद्रण के ऋणात्मक लघुगणक के क्या होता है? बराबर होता है। यह जो पीएच मान होता है आपका हाइड्रोजन आयन सांद्रण के लघुगणक, याद रखेंगे आपका ऋणात्मक के लघुगणक के क्या होता है? बराबर होता है, जबकि उसका आधार क्या होना चाहिए? दस होना चाहिए। तो समझ में आ गया होगा कि पीएच मूल्य क्या है, इसका आपको दैनिक जीवन में इसका उपयोग क्या है। अब इसका उपयोग जानेंगे कि दैनिक जीवन में इसका उपयोग क्या है। तो लिखेंगे आपका दैनिक जीवन में पीएच का उपयोग या आपका महत्व निम्न है। पहला जो है पाचन तंत्र में इसका उपयोग किया जाता है, दूसरा जो होता है दंत क्षय रोकने में होता है, और तीसरा जो होता है पौधे के वृद्धि में होता है इसका उपयोग। तो दैनिक जीवन में पीएच का महत्व समझ में आ गया होगा। अब अगला प्रश्न जानेंगे, आधुनिक आवर्त नियम क्या है? लिथियम तथा मैग्नीशियम के उदाहरण द्वारा विकर्ण संबंध को समझाइए। तो आधुनिक आवर्त नियम क्या है? तो इसका उत्तर होगा, इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। आधुनिक आवर्त नियम क्या है? तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। अब ये विकर्ण संबंध क्या है? तो द्वितीय आवर्त के कुछ तत्व होते हैं और तृतीय आवर्त के कुछ तत्वों के गुणों में क्या पाई जाती हैं? समानता पाई जाती हैं। अब इसका जो उत्तर हो जाएगा कि दूसरे आवर्त के तत्वों के कुछ गुण तीसरे आवर्त में स्थित उन तत्वों के गुण में क्या होती हैं? समानता होती हैं, एक दूसरे के विकर्ण अभिमुख आपका होते हैं, उसी को क्या कहते हैं? विकर्ण संबंध कहते हैं। अब यहाँ जो है द्वितीय आवर्त के, दूसरे आवर्त के तत्व हैं और ये तीसरे आवर्त के तत्व हैं। जो लिथियम का गुण मैग्नीशियम से आपको मिलता है, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या था? लिथियम तथा मैग्नीशियम का उदाहरण देकर के विकर्ण संबंध समझाना था। तो यहाँ लिथियम का गुण किससे आपका है? मैग्नीशियम तथा लिखेंगे लिथियम का, लिथियम तथा मैग्नीशियम एमजी के गुण के साथ क्या होती हैं? समानता होती हैं।
क्योंकि दोनों क्या हैं, विकर्ण पर स्थित हैं। जब विकर्ण संबंध का मतलब द्वितीय आवर्त के कुछ तत्व और तृतीय आवर्त के कुछ तत्व के गुणों में क्या पाई जाती हैं, समानता पाई जाती हैं। अब अगला क्वेश्चन जो है मोस्ट आईएमपी आ गया है, क्योंकि यह क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। बेकिंग सोडा बनाने की दो विधियां रासायनिक समीकरण सहित लिखिए। तो बेकिंग सोडा कैसे बनाएंगे, बनाने की विधि पहले लिखेंगे आपका खाने का सोडा, इसी को आपको बेकिंग सोडा को खाने का सोडा भी कहा जाता है। आपको लिखेंगे आप खाने का सोडा बनाने के लिए सोडियम कार्बोनेट, क्या कहेंगे, सोडियम कार्बोनेट के विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड के साथ गर्म करके बनाई जाती हैं। तो खाने का सोडा कैसे बनता है, तो आप लिखेंगे आपका सोडियम कार्बोनेट। एक सोडियम कार्बोनेट का सूत्र होता है N A two C O three plus H two O और इसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड। मैंने सोडियम कार्बोनेट का ये जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करते हैं तो खाने का सोडा बनता है। Two N A H C O three किसका सूत्र है, तो खाने का सोडा का सूत्र है। दूसरा जो है सोडियम क्लोराइड अमोनिया जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड के साथ गर्म करके बनाई जाती है। तो खाने का सोडा कैसे बनेगा, यह आपका सोडियम क्लोराइड कहते हैं, इसको नमक भी बोलते हैं, अमोनिया एन एच थ्री आपका है और उसके साथ जल है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, मिला करके जब गर्म करेंगे तो यह खाने का सोडा या बेकिंग सोडा, उसके साथ आपको नौसादर भी प्राप्त होता है। तो समझ में आ गया होगा कि बेकिंग सोडा कैसे बनता है और उसमें कौन से रिएक्शन, हमारा रिएक्शन जो है यह संतुलित भी आप लोग कर लीजिएगा, क्योंकि दोनों पक्ष आपस में क्या है, बराबर यहाँ पे रखा गया है। आप लोग भी इसे अच्छे से नोट करके मिलान कर लेंगे कि दोनों पक्ष आपस में क्या है, समान है कि नहीं है। यदि आपको यह वीडियो आपको समझ में आ रहा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा वीडियो को। अब अगला प्रश्न जानेंगे, कार्बन के चतुर्संयोजकता। यह जो प्रश्न है इस पर टिप्पणी हमेशा पूछा जाता है कि कार्बन के चतुर्संयोजकता पर टिप्पणी लिखिए, साबुनीकरण पर टिप्पणी लिखिए। यह दो क्वेश्चन जो है हमेशा जो है टिप्पणी में पूछा जाता है। तो कार्बन के चतुर्संयोजकता क्या है, तो उत्तर होगा चतुर्संयोजकता के कारण कार्बन अपने ही परमाणुओं के साथ एकल, द्विबंध तथा त्रिबंध आबंध बनाते हैं। कार्बन के चतुर्संयोजकता का अर्थ क्या है, चतुर्संयोजकता के कारण ही कार्बन अपने ही परमाणुओं के साथ कौन-कौन, एकल बंध, द्विबंध तथा त्रिबंध आबंध बनाते हैं। इसे अच्छे से अपने कॉपी में नोट कर लीजिए, क्योंकि यह प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। साबुनीकरण, साबुनीकरण क्या है, जब वसा में सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म किया जाता है तो ग्लिसरॉल के साथ साबुन प्राप्त होता है। जब वसा में सोडियम हाइड्रोक्साइड को लीजिए या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को साथ लेकर के जब गर्म करते हैं तो ग्लिसरॉल बनता है।
और ग्लिसरॉल के साथ साबुन प्राप्त होता है। और साबुन जब प्राप्त होता है तो इस क्रिया को ही क्या कहेंगे? साबुनीकरण कहते हैं। अब यह जो है क्या होता है जब, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, यह क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखिए। पहला जो क्वेश्चन है, मीथेन का दहन कराया जाता है। जब मीथेन को जब दहन कराया जाता है तो क्या बनता है? जब मीथेन को दहन कराया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बनता है। क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बनता है। सी एच फोर किसका सूत्र है? तो यह मीथेन का सूत्र है। और दहन का मतलब ऑक्सीजन के उपस्थिति में जलता है, इसलिए ऑक्सीजन से क्रिया करेंगे तो क्या बनेगा? कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और उसके साथ क्या बनेगा? जल प्राप्त होता है। तो क्या होता है समझ में आ गया होगा। मीथेन के मीथेन मीथेन का दहन कराया जाता है तो क्या बनता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनता है। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे, एथिल एल्कोहल को एथिल एल्कोहल को एसिटिक अम्ल से अपक्रिया। अब एथिल एथिल एल्कोहल को एसिटिक अम्ल से जब क्रिया करते हैं तो क्या प्राप्त होता है? तो एथिल एल्कोहल एसिटिक अम्ल के साथ जब क्रिया करता है तो एथिल एसीटेट या एस्टर बनता है। अब याद रखिए एस्टर भी कह सकते हैं और एथिल एसीटेट भी कह सकते हैं। तो आपका लिखेंगे C H three C double O H है, ये किसका सूत्र है? तो एथिल एल्कोहल है आपका, C H three C double O H ethyl acetic अम्ल है। याद रखिएगा ये एसिटिक अम्ल है और यह एथिल एल्कोहल है। C two H five O H जो होता है एथिल एल्कोहल है। दोनों को जब मिलाते हैं तो एथिल एसीटेट भी कह सकते हैं और एस्टर बनता है और उसके साथ जल भी बनता है। तो समझ में आ रहा होगा रिएक्शन को। अब अगला तीसरा जो है एथनोइक अम्ल सोडियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया करता है तो क्या बनता है? तो एथनोइक अम्ल जब सोडियम हाइड्रोक्साइड से जब क्रिया करता है तो सोडियम एसीटेट बनता है और जल बनता है। क्या बनता है? सोडियम एसीटेट तथा जल बनता है। अब इसका सूत्र क्या है? C H three C double O H, ये किसका सूत्र है? तो सोडियम एसीटेट का। ए, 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 एथिल, यह जो सूत्र है एथिल एल्को एसिटिक अम्ल का सूत्र है। C H three C double O H होता है एसिटिक अम्ल का सूत्र है और इसे एसिटिक अम्ल भी कह सकते हैं और एथनोइक अम्ल भी कहते हैं इसको। और यह जो है एन ए ओ एच होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब क्रिया करते हैं तभी बनता है sodium acetate. C H three C double O N A तो आपको ये आपका सोडियम एसीटेट है और उसके साथ जल बनता है। अब अगला इसका जानेंगे, एथेनॉल को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है तो क्या बनता है? तो एथेनॉल को जब सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ जब क्रिया करते हैं तो एथिल हाइड्रोजन सल्फेट बनता है। क्या बनता है? एथिल हाइड्रोजन सल्फेट। अब C two H five O H है आपका, H two S O four, यह सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ जब क्रिया करते हैं तो यह बनेगा एथिल हाइड्रोजन सल्फेट और उसके साथ क्या बनता है? जल बनता है। अब ये रिएक्शन जो है समझ में आ गया होगा क्या होता है, आपका केवल रासायनिक समीकरण देना था। अब अगला प्रश्न जानेंगे।
आयनिक यौगिकों के दो गुण को उदाहरण सहित लिखिए। आयनिक यौगिकों को जो हमको दो गुणों को उदाहरण बताना है, तो पहला लिखेंगे इनका जो गलनांक तथा क्वथनांक क्या होता है, उच्च होता है। किसका? आयनिक यौगिकों का जो गलनांक होता है और क्वथनांक जो होता है वह उच्च होता है। दूसरा होता है यह भंगुर होते हैं। क्या होते हैं? भंगुर होते हैं। तो आयनिक यौगिकों का दो आपका गुण कौन कौन से थे तो समझ में आ गया होगा। अब यह जो क्वेश्चन है मेंडलीफ का, यह बहुत ही क्वेश्चन आईएमपी है। ये भी मेंडलीफ के आवर्त नियम तथा आधुनिक आवर्त नियम के अंतरों को लिखिए। तो मेंडलीफ के जो आवर्त नियम थे और मेंडलीफ के जो हमारे आधुनिक आवर्त नियम थे उनमें अंतर क्या था। तो पहले एक और कॉलम बनाएंगे आपका मेंडलीफ के आवर्त नियम और दूसरा और बनाएंगे आधुनिक आवर्त नियम। पहला हम लिखेंगे आपका इस आवर्त सारणी में तत्वों के उनके परमाणु भारों के बढ़ते क्रम पे रखा गया था। यहाँ परमाणु भार है, ध्यान देना, यहाँ परमाणु भारों पे बढ़ते क्रम पे रखा गया था और इसमें जो है परमाणु क्रमांकों के बढ़ते क्रम पे रखा गया था। तो इसमें लिखेंगे इस आवर्त सारणी में तत्वों के उनके परमाणु क्रमांकों के बढ़ते क्रम में रखा गया था। तो बस थोड़ा सा अंतर है, इसमें परमाणु भार कहेंगे और यहाँ पे क्या कहेंगे, परमाणु क्रमांक कहेंगे। इसमें लिखेंगे इसमें आठ समूह होता है, इसमें लिखेंगे अट्ठारह समूह होता है। तो समझ में आ गया होगा इसमें कितने समूह होते हैं, तो आठ समूह, और इसमें क्या ना होते हैं आपका अट्ठारह समूह होता है। तो आज जो रसायन विज्ञान के मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बताया गया है, कल जो है जीव विज्ञान के मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन को बताया जाएगा। तो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा, जिससे आपका पेपर जो है एकदम आसान हो जाए। तब तक के लिए नमस्कार।